Hello everyone, आज के वीडियो में हम ये देखेंगे कि कैसे अगर आपका एक YouTube का चानल है और ये YouTube के चानल पे आप ये चाहते हैं जो आपके comments आ रहे हैं, जो user comment कर रहे हैं, उसमें link जो आता है या कोई ऐसा link आता है जिसके अंदर वो खुद को promote कर रहे है या वैसा कोई link आता है जिसक आपके comments को उसके बाद ही दिखें तो ये आप कैसे कर सकते हैं ये हम आज step by step देखेंगे इससे पहले अगर आपने हमारे चानल को subscribe ने किया है तो जरूर subscribe कर लीजे हम daily social media marketing और digital marketing regarding content डालते रहते हैं तो हम start करते हैं हमारा video तो ये करने के लिए सबसे पहले आप आपके YouTube studio मे जाने के लिए आपको YouTube पे login करना पड़ेगा और same email id यूज करना पड़ेगा जिसको यूज करके आपने account बनाया है फिर यहाँ पे settings में click कर दीजे settings में क्लिक करने के बाद में एक option है अब ये जो मेरा ये आ रहा है वो यहाँ पे click dash लाह से आ रहा है तो मैं settings पे जाता हूं setting पे click करता हूं setting पे click करने के बाद में एक option है जिसका नाम है community करके उसके उपर click करिए ये community के अंदर आने के बाद में आपको नीचे जाना है scroll down करके automated filters में ही और नीचे आके यहाँ पे option है जिसका नाम है block link करके ये block link पे click करेंगे जैसे आप तो वो basically क्या करेगा जितने जिसके अंदर links आते हैं या वैसे comment जिसके अंदर लोग अपने profile का link डालते हैं वैसा कोई link डालते हैं जो मतलब जिसके अंदर कुछ abusive words है या abusive content है तो वो सभी link को वो review के लिए डाल देगा मतलब वो comment को review के लिए डाल देगा जब तक आप review नहीं करेंगे और अप्रूव करेंगे तब तक वो comment डिखेगा यहीं मतलब direct डिखना वो बंद हो जाएगा तो यह जो link है option है इसे अगर enable करना है तो click करिये और save कर दीजे जैसे ही save करेंगे आपके comment section में अगर आप जाते हैं तो जो भी comment वैसे होंगे जिसके अंदर link है तो वो held for review में आ जाएंगे तो अगर आपने वो comments को approve कर दिया तो ही वो दिखेंगे अगर आपने वो comments को reject कर दिया तो वो comment दिखना बंद हो जाएंगे आपके जो videos है उसके अंदर से तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं आपके जितने भी videos में link का comment आता है उसे disable कर सकते हैं thank you